जी देखिए, बिल्कुल यदि बात करें तो एक बार फिर सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है, जहां पर केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जब gwalior दौरे पर थे, इस दौरान वे पंच कल्याणक गजरथ महोत्सव में शामिल होने पहुंचे थे। यहां पर जो है जैन मुनि संत विजय सागर महाराज ने जो है ज्योतिरादित्य सिंधिया के जल्द ही MP का मुख्यमंत्री बनने की भविष्यवाणी कर दी है, जिसके बाद जो सिंधिया समर्थक थे वो कहीं ना कहीं जयकारे लगाते यहाँ पर नजर आए हैं। चूंकि यदि हम बात करें तो केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है वो पंच कल्याणक गजरथ महोत्सव में हिस्सा लेने जो है पहुंचे थे, जहां उन्होंने मुनिश्री विजय सागर महाराज का आशीर्वाद लिया और उनसे मेल मुलाकात भी की। इसके बाद जब केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया वहां पर बैठे हुए थे, इसी दौरान चर्चा में विजय सागर महाराज ने कहा कि हो सकता है कुछ दिन बाद आप सिंधिया जी को मुख्यमंत्री के रूप में देखें, और उनकी इस भविष्यवाणी के बाद ही जो सिंधिया समर्थक हैं उन्होंने वहां पर जयकारे लगाने शुरू कर दिए। तो कुल मिलाकर यदि देखा जाए तो जैन मुनि की इस भविष्यवाणी के बाद कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश की सियासत में एक बार फिर जो है हलचल तेज हुई है, जहां पर पिछले दिनों ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है लगातार अपना शक्ति प्रदर्शन करने के बाद इस बात की संभावनाएं जताई जा रही थी कि कहीं ना कहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है वो मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश का बनने के लिए अपना दावा ठोक सकते हैं या फिर मुख्यमंत्री बनने के जो है संकेत कहीं ना कहीं सियासी गलियारों से लगातार मिलते चले जा रहे थे। उस बीच जैन मुनि की जो ये भविष्यवाणी हुई है उसके कहीं ना कहीं सियासी गलियारों में अलग अलग मतलब जो है वो अब निकलने शुरू हो गए हैं। चूंकि यदि हम बात करें तो इससे पहले कांग्रेस जो है वो लगातार सिंधिया पर निशाना साधती हुई नजर आई थी और सीधे तौर पर कांग्रेस का कहना था कि मुख्यमंत्री बनने के उद्देश्य से जो है सिंधिया ने पार्टी बदली है, जहां उन्होंने कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन जो है थामा है। उसके बाद कहीं ना कहीं सिंधिया जो है लगातार अपना शक्ति प्रदर्शन करते देखे गए, लगातार जो है वो मध्य प्रदेश के सियासी गलियारों में अपनी अपनी शक्ति का अलग अलग तरह से जो प्रदर्शन था वो उनके द्वारा लगातार जारी था, जिसके बाद उन्हें केंद्रीय मंत्री भी जो है मोदी मंत्रिमंडल में बना दिया गया था। इसके बाद एक संभावना चूंकि मध्य प्रदेश के सियासी गलियारों में जताई जा रही थी कि सिंधिया जो है वो युवा चेहरा है, भारतीय जनता पार्टी के आने वाली उम्मीद वो मध्य प्रदेश में बन सकते हैं, भारतीय जनता पार्टी का भविष्य वो कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश में दिखाई दे सकते हैं। तो उसके बाद कहीं ना कहीं gwalior में जैन मुनि की जो भविष्यवाणी हुई है इसने कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश के सियासी गलियारों में एक बार फिर से जो है हलचल तेज कर दी है। वहीं अब आने वाले समय में देखना होगा कि क्या जैन मुनि की भविष्यवाणी सही होती है और क्या वाकई में ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है वो मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का भविष्य बनते हुए मध्य प्रदेश में किसी बड़े पद पर यानी मुख्यमंत्री के पद पर आसीन होते हमें नजर आते हैं।